मशीन में गड़बड़ी, तेजस्वी यादव इस पर आरोप भी लगाए। खंडवा में जिस तरीके से आरोप लग रहा है कि वहां पर मशीन गड़बड़ी को लेकर पकड़ा गया है, बीजेपी करना क्या चाह रही है? अगर बीजेपी को जनता अगर सपोर्ट नहीं करेगी तो क्या मशीन की गड़बड़ी से वो जीतेंगे?
नमस्कार, आप देख रहे हैं National India News और मैं ज्योति। इस वक्त की जो बड़ी खबर आ रही है वो ये है कि मध्य प्रदेश के खंडवा में वोटिंग के दौरान तकनीकी गड़बड़ी हुई है। तो इसको लेकर जो है ये ब्रेकिंग अभी अभी ताज़ा खबर आई है। और इसके बाद जो राजस्थान में बताया जा रहा है कि कांग्रेस को बड़ी जीत मिली है और हिमाचल प्रदेश के मंडी में भी जो कांग्रेस है वहाँ पर उसको जीत मिली है। तो इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे सहयोगी हैं, तो उनसे भी जानते हैं कि जो अभी वोटिंग का जो अभी राउंड चल रहा है इसमें कौन आगे है और कौन पीछे है। तो सद्दाम, बताइए कि अभी जो खंडवा से जो बड़ी खबर आ रही है कि वहाँ पर तकनीकी गड़बड़ी हुई है वोटिंग के दौरान, तो क्या मामला है पूरा?
देखिए, खंडवा में जिस तरीके से आरोप लग रहा है कि वहां पर मशीन गड़बड़ी को लेकर पकड़ा गया है और बीजेपी की सबसे जो है बड़ी वजह माना जा रहा है, गलतियां मानी जा रही, क्योंकि हमेशा से ये रहा है ज्योति, अगर आप बिहार के विधानसभा चुनाव का जिक्र करें, बंगाल में चुनाव का जिक्र करें, तो उस समय भी ईवीएम पकड़ा गया था।
हम्म,
और इस समय की जो खबरें आ रही हैं, जो उपचुनाव में अगर नतीजे के दिन इस तरीके से खबरें आ जाना, वो कहीं ना कहीं हर किसी को सोचने पर मजबूर कर रहा है कि आखिर बीजेपी करना क्या चाह रही है। अगर बीजेपी को जनता अगर सपोर्ट नहीं करेगी तो क्या मशीन की गड़बड़ी से वो जीतेंगे? क्या मशीन को घालमेल करके वो इस तरह से मतलब अपना वर्चस्व तैयार करेंगे? तो ये कहीं ना कहीं बहुत ही निंदनीय है और कई लोग इस पर सवाल भी खड़े कर रहे हैं, राजनीतिक विश्लेषक सवाल खड़े कर रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार इस पर कयास लगा रहे थे, जैसा कि हम पहले से ही बहुत सारी अपडेट दे चुके हैं इस पर।
हम्म। लेकिन खंडवा से बीजेपी जीतती हुई नजर आ रही थी, वो लगातार अपनी सीटें इस पे बढ़त बनाती हुई नजर आ रही थी, लेकिन एकदम से तकनीकी गड़बड़ी की जो खबर आ रही है, तो क्या ये माना जाए कि यहाँ से इस खंडवा सीट से बीजेपी हार रही थी, इस वजह से ऐसी खबर आई है?
निश्चित तौर पे जिस तरीके से आरजेडी माफ कीजिएगा, वहाँ पर खंडवा सीट पर जिस तरीके से ऐसा हुआ है और गड़बड़ी पाया गया है, तो ये कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए सबसे मतलब जो है अहम सवाल खड़ा हो रहा है बीजेपी पर। और देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के छवि पर आप कब तक लोगों को भरमाते रहेंगे?
हम्म।
आपको एक जेन्युइन मुद्दे पर काम करना होगा, आपको मूलभूत मुद्दे को उठाना होगा, आपको गरीबों के लिए जो है जो रोजगार है उनको लिए उस पर आपको बात करना होगा। आप मशीन की गड़बड़ी, ईवीएम की गड़बड़ी, अधिकारी पर जिस तरीके से दबाव डालकर जीत लेना, ये कहीं ना कहीं जो है बहुत अहम चीज़ है। अब आपको थोड़ा सा बिहार का अपडेट देता हूँ और बिहार आपको लिए चलता हूँ।
हम्म।
बिहार में जिस तरीके से पंद्रहवें राउंड की जो है गिनती हो चुकी है, जदयू प्रत्याशी अमन भूषण हजारी सत मतलब सात हज़ार अठहत्तर वोटों से आगे चल रहे, वही राजद के बत्तीस हज़ार दो सौ सैंतालीस मत मिले हैं। जदयू के जो है उनचालीस हज़ार तीन सौ पच्चीस मत से कांग्रेस भी है वहां पर। वही दूसरी तरफ अगर हम तारापुर की बात करें, विधानसभा में आठवें राउंड की जो है काउंटिंग हो चुकी है।
हम्म हम्म।
अब राजद आगे चल रहे हैं, आरजेडी के अरुण शाह को चौबीस हज़ार पाँच सौ छप्पन वोट मिले, जदयू को इक्कीस हज़ार उनतीस वोट मिले, वही कांग्रेस को छः सौ पचासी वोट, लोजपा के अट्ठारह सौ इक्कीस और नोट को नोटा को छः सौ उनहत्तर वोट मिले हैं। अगर हम तारापुर का जिक्र करें तो तारापुर में जिस तरीके से चीज़ें हो रही है, तारापुर में लगातार आरजेडी की बढ़त दिखता हुआ नजर आ रहा है और लालू प्रसाद यादव का हमेशा से ये जो है कहा जा रहा है कि उनका एक दावा है कि अगर हम ये दो सीट जीतते हैं तो वहाँ पर हम जो है सरकार नहीं बना सकते हैं, क्योंकि इस बात को लेकर कहीं ना कहीं हर कोई यही सोच रहे हैं कि अगर लालू प्रसाद यादव इस तरीके से दावा कर रहे हैं तो क्या कुछ इसमें नया नजरिया होगा, क्या तेजस्वी यादव कुछ अलग चीज़ें सोच रहे हैं, इसको लेकर बड़ा सवाल है।
हम्म।
और दूसरी चीज़ आप, आपके सवाल पर आता हूं मैं कि जो खंडवा में हुआ और खंडवा में जो मशीन की गड़बड़ी हुई, तो बार-बार यही सवाल उठ रहा है कि बीजेपी और भारतीय जनता पार्टी और वहाँ के नेता क्या करना चाह रहे हैं, क्या दर्शाना चाह रहे हैं आप जनता के बीच में।
हम्म। हम्म।
जनता का मूड इस वक्त जो है कुछ इतर है, अलग है। वो चाह रही है कि हम ऐसे लोगों को लाएं जो हमारे मूलभूत मुद्दे को उठाएंगे, जो हमारे लिए काम करेंगे, जो हमारे लिए जो है हित की बात करेंगे, बेरोजगारी को लेकर बात करेंगे, शिक्षा पर बात करेंगे, महंगाई को लेकर बात करेंगे।
हम्म।
आज देखिए महंगाई चरम पर है, इसको लेकर कोई बोलते हुए नजर नहीं दिखाई देते हैं। ये <clears throat>
मैं मैं इसी पे बात करूंगी क्योंकि आज धनतेरस का दिन है, तो लेकिन जो कुछ लोग हैं वो Twitter पे कह रहे हैं कि नो तेरस, मतलब कि उनके लिए कोई धनतेरस नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से देश में गरीबी है और जो बहुजन है, शोषित हैं, वंचित हैं, मुस्लिमों पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से अत्याचार हो रहा है, तो वो लोग कह रहे हैं कि जब मतलब कि हम किस तरह का धनतेरस बनाएं, ये बीजेपी ने बिल्कुल देश को तबाह कर दिया है,
महंगाई बिल्कुल, देखिए निश्चित तौर पे आपने जो सवाल किया बहुत जायज़ है। और आ, अगर महंगाई के तौर पर देखा जाए, हाँ, महंगाई के तौर पर अगर देश में देखा जाए तो सच में वो धनतेरस नहीं है।
धन को खत्म कर दिया गया।
और उसके बाद जैसा आपने कहा कि नौ तेरस है, लेकिन सियासी तौर पर आज का दिन बहुत अहम माना जा रहा है ज्योति।
हम्म।
बिहार में जिस तरीके से धनतेरस का दिन है आज, और सियासी हलके में अगर ये मान लिया जाए तो आरजेडी के लिए मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अहम दिन माना जा रहा है और आरजेडी के लिए खासकर तारापुर सीट पर वो अच्छा खासा प्रभाव दिख रहा है, क्योंकि शुरू से वो बढ़त बनाए हुए हैं और जैसा कि हम पहले भी अपडेट दे चुके हैं।
हम्म।
लेकिन जो मशीन में गड़बड़ी, तेजस्वी यादव इस पर आरोप भी लगाए। तेजस्वी यादव ने कहा है कि अधिकारी पर दबाव भी बनाया जा सकता है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार इस सीट को बिल्कुल इलेक्शन कमीशन से उन्होंने शिकायत भी दर्ज की है, ऑडियो क्लिप भी उनको दिया गया है कि अगर इस तरीके से अगर बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे की तरह इस, इस बार का परिणाम रहा इस दोनों सीटों पर, तो तेजस्वी यादव जन भरो आंदोलन करेंगे और आने वाले समय में ये चीज़ देखने को मिलेगी आपको।
इलेक्शन कमीशन को लेकर भी खबरें आई थी। हम्म। हम्म।
क्योंकि जिस तरह से तेजस्वी यादव आवाज़ उठाते हुए नजर आ रहे हैं, जिस तरीके से जो मतलब हल्ला बोल की जो लड़ाई है, इस सीट को जीतने के लिए उन्होंने काफ़ी मेहनत किया है। लालू प्रसाद यादव का चुनावी भाषण करना वहां पर यह भी कहा काफ़ी अहम माना जा रहा है।
हम्म। बिल्कुल सही कहा सद्दाम आपने, लेकिन अगर मैं बंगाल की बात करूं तो बंगाल में भी देखा जा रहा है कि जो टीएमसी है वो क्लीन स्वीप मिल रही है और जो टीएमसी के जो कार्यकर्ता हैं वो लगातार वहां पर बंगाल में जश्न मना रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल निश्चित तौर पे जो बंगाल की जो ममता बनर्जी है उनका धमाल मचा हुआ है और चार सीटों पर वो आगे चल रही है, जीत के बढ़त की ओर बढ़ रहे हैं। लेकिन वही आरजेडी को लेकर और कुशेश्वर नाथ का जो सीट है तारापुर को लेकर, एक पे जदयू आगे चल रही है, एक पे आरजेडी आगे चल रही है। लेकिन जैसे जैसे कहा जाता है कि दोपहर का सूरज ढलेगा वैसे वैसे आरजेडी की तरफ झुकाव भी बढ़ेगा और हो सकता है कि आरजेडी वहाँ पर जीत का परचम लहरा सकेगी।
हम्म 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 हम्म
लेकिन बंगाल की सियासत, हिमाचल की सियासत, मध्य प्रदेश में जैसा कि जो है मध्य प्रदेश में कमलनाथ बनाम शिवराज सिंह चौहान की जो लड़ाई है, वही हाल बिहार के सियासत में भी है।
हरियाणा। हम्म हम्म हम्म
लालू प्रसाद यादव बनाम नीतीश कुमार के सीधे नाकों की टक्कर है और साफ तौर पर यह कहीं ना कहीं अहम माना जा रहा है। अगर ये दोनों सीट जीतते हैं लालू प्रसाद यादव, जैसा कि उन्होंने दावा किया है कि हम नई सरकार बनाएंगे, लिहाजा इस पर हमारी रहेगी पैनी नज़र और जो भी अपडेट होगा हम इस पर जो है अपने दर्शकों से साझा करते रहेंगे।
हम्म हम्म। चलिए सर, बिल्कुल सद्दाम, आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन अभी तो खैर काउंटिंग चल रही है, लेकिन अभी मतगणना का रिजल्ट आना बाकी है, तो देखने वाली बात होगी कि आखिर किसकी जीत होती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, शुक्रिया।
तो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि देश विदेश से जुड़ी खबरें आप मिस ना करें, क्योंकि कोरोना काल में दो गज दूरी, मास्क है जरूरी। नमस्कार।